Hello and a very warm welcome to Zunaira Azhar Official. Viewers, आज तक की जो सिचुएशन है pakistan में पॉलिटिकल, वो ये बताती है कि कुछ पार्टीज़ के लिए, बल्कि तमाम पार्टीज़ के लिए रूटीन की एक्टिविटी इलेक्शन की स्टार्ट हो गई है। नॉमिनेशन पेपर्स सबने जमा कराने शुरू कर दिए हैं, लेकिन PTI को एक बार फिर एक डिफरेंट तरह के क्रैकडाउन का सामना है और वो ये है कि जो लोग अपने कागजात नामजदगी जमा कराने आ रहे हैं, कोई शिकायत कर रहा है कि उनसे डीएसपी ने पेपर्स छीन लिए। मैं उमैर नियाज़ी, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी की बात कर रही हूँ, जिनके वालिद ने आज एक वीडियो पैगाम सोशल मीडिया पे जारी किया जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरीके से वो पेपर्स जमा कराने जा रहे थे। डीएसपी का वो एग्जैक्ट नाम बता रहे हैं कि फ़लाँ डीएसपी ने उनके साथ ये किया, उनसे पेपर्स लिए और लेके फाड़ दिए। वो आरओ के पास गए तो आरओ की जो पावर्स होती हैं इलेक्शंस के दिनों में, वो एक कंप्लीट अथॉरिटी होता है, उसका काम होता है टू मेक श्योर कि इलेक्शंस के लिए जो भी एक सूदिंग और एक प्रोएक्टिव माहौल होना चाहिए, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट जिसमें प्रोटेक्शन भी हो, जिसमें सारी पॉलिटिकल एक्टिविटी भी हो रही हो, वो उसने इंश्योर करनी होती है। तो आरओ ने जवाब ये दिया, जब बैरिस्टर उमैर नियाज़ी के वालिद ने उनको जाके ये सारी सिचुएशन बताई तो उन्होंने कहा कि हमारा काम तो पेपर्स जमा करना है। कहीं भी उन्होंने जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको इंश्योर करने के लिए कोई ऑप्टिक्स के लिए भी कोई बात कहने की कोशिश नहीं की कि अगर एक कैंडिडेट ये कह रहा है कि मेरे साथ ये हुआ है तो आई मेक श्योर कि इसको देखा जाए, क्योंकि ये इलेक्शन कमीशन, जिसको हम ऑटोनमस इदारा कहते हैं, जिसने पिछले इतने माह से आइन की धज्जियाँ उड़ाई हुई हैं, जो इतना खुद मुख्तार है कि वो सदर pakistan से नहीं मिल सकता, वो अमेरिकन एम्बेसडर से मिल लेता है जाके, जब दिल करता है जैसी हल्का बंदियाँ करना चाहता है वो कर देता है। और आज जब सारी बार काउंसिल्स उनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर रही हैं, इस वक्त ये याद रखिए कि माजी में सिर्फ PTI ये कहती रही है कि उनको सिकंदर सुल्तान राजा जो हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं, उनके ऊपर ये डाउट है, बल्कि वो समझते हैं वो पार्टिजन हैं, वो किसी एक साइड को रिप्रेजेंट करते हैं और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए ऐसे इलेक्शन कमिश्नर का होना मुनासिब नहीं है। आज सारी जमातें वही कह रही हैं फॉर डिफरेंट रीजंस, उसकी तरफ हम बाद में आएंगे। लेकिन इस ऑटोनमस इदारे ने जो एक कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करना है for free and fair election, वो पहले दिन से ही, आज जब नॉमिनेशन पेपर्स जमा होने शुरू हुए तो पहले दिन से ही वो करने में, वो इंश्योर करने में वो नाकाम हुआ है और बुरी तरह नाकाम हुआ है। एक तरफ ये माहौल है जो हमारे एक्स वज़ीर ख़ारजा हैं शाह महमूद कुरैशी, उनका ताल्लुक भी PTI से है, उनके भी पेपर्स जो जमा कराने के लिए लोग लेकर जा रहे थे, उन्होंने कहा कि उनको रोक लिया गया और उनसे पेपर्स ले लिए गए। दूसरी जानिब वी आर वेरी श्योर कि नवाज शरीफ कौमी असम्बली का इलेक्शन किस हलके से लड़ रहे हैं। कैप्टन सफदर ने यह बताया है कि वो हलका एन ए फिफ्टीन से इलेक्शन लड़ेंगे। और यहाँ पे मैं ये शेयर करती चलूँ कि अभी नवाज शरीफ की जो नाअहली है सिक्सटी टू वन एफ के तहत वो ख़त्म नहीं हुई। गो के सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है कि फ़ौरन आइए और अपनी नाअहली ख़त्म करा लीजिए इलेक्शन से पहले पहले, लेकिन वो इतने श्योर हैं, ये इम्पार्शलिटी आपने इंश्योर करनी होती है जो नज़र ना आए, लेकिन यहाँ पे ये पार्शियलिटी इतनी विविड है, इतनी ओपन है कि एक नाअहल वज़ीर आज़म pakistan के गुज़िश्ता एक्स प्राइम मिनिस्टर जो कि नाअहल थे, वो इतने श्योर हैं कि वो अपने पेपर्स जमा करा रहे हैं एंड ही एग्जैक्टली नोज उन्होंने किस हलके से जाके इलेक्शन लड़ना है। दूसरी जानिब एक पार्टी है जिसके आम candidates, not to talk of the ex prime minister Imran Khan, not to talk of the ex foreign minister Shah Mahmood Qureshi, जो आम कैंडिडेट है वो भी जाके अपने नॉमिनेशन पेपर्स नहीं फाइल कर पा रहा। At the same time F A N A one ninety four Larkana से bilawal भुट्टो zardari के भी कागजात नामजदगी दाखिल कर लिए गए हैं। इस्तेहकाम pakistan पार्टी के जो सरबराह हैं जहांगीर तरीन, उन्होंने भी तीन हलकों से कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। All this is happening while मैं यहाँ स्ट्रेस करूँगी इस बात पे कि जहांगीर तरीन भी नाअहल हैं, नवाज शरीफ भी नाअहल हैं और उनके लिए फ़ौरन सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली के इस मामले पर सात रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है। ये याद रखिए कि सारे केसेस से बरी हो चुके हैं मियाँ नवाज शरीफ, अब उनके ऊपर कोई केस नहीं है। अगर कोई एक तलवार उनके सर पे लटक रही है तो उस नाअहली की है जो कि अभी तक ख़त्म नहीं हुई है, ये उससे रिलेटेड है। ये वो नाअहली है जो सिक्सटी टू वन एफ के तहत पानामा पेपर्स में जो उनको सज़ा हुई थी कि उन्होंने बेटे से तनख्वाह ली, उसके बाद उनके ऊपर ये नाअहली की सज़ा जो है उसको लगाया गया था। उसके बाद pdm गवर्नमेंट ने अपनी लेजिस्लेशन के ज़रिए ये कहा कि हमने इसको पाँच साल तक कर दिया है, लेकिन इसमें मसला ये है क्योंकि ये नाअहली सुप्रीम कोर्ट से हुई थी तो इसको रिवर्स या इसको इसी तरह इंटैक्ट रखने का फैसला भी सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही कर सकती है। तो अब सुप्रीम कोर्ट वो करने जा रही है। अपेरेंटली जिस तेज़ी से अल अजीज़िया में और एवन फील्ड में उनको एग्जॉनरेट किया गया है, जिस तरीके से उनको एक हेस्टी तरीके से within thirty minutes of the hearing एक केस में उनको कह दिया गया कि ज़रूरत ही नहीं थी इस केस की और आप जाएं, आप बाइज़्ज़त बरी हैं, उसी तरह लग रहा है कि अब सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल इलेक्शन से पहले बिल्कुल मुनासिब टाइम पे जो नाअहली है उसको ख़त्म करने का भी फैसला कर लिया है।
बानी तहरीक इंसाफ जो हैं Imran Khan, उन्होंने इलेक्शन जेल से लड़ने का ऐलान किया है तीन हलकों से। साथ साथ उन्होंने ये कहा है उनके जितने लोग जेल में हैं वो उनको प्रेफरेंस देंगे, उनको लाजमी टिकट मिलेगा। बट यहाँ फैसल वावडा सब पे सबकत ले जाते हैं, जितने भी पॉलिटिकल एनालिसिस करने वाले हैं, हम लोग जर्नलिस्ट हैं, हम सब के एनालिसिस फेल हो जाते हैं। लेकिन तीन महीने पहले जो उन्होंने कहा था कि ना बल्ला होगा, जब बल्ला ही नहीं होगा तो फिर कौन से आप कैंडिडेट्स की बात कर रहे हैं, और ये कि PTI जो है उसका नाम निशान नहीं होगा अगले इलेक्शन में, ये ऑन रिकॉर्ड है। और मैं जो आज प्रोग्राम करके आई हूँ टेलन न्यूज़ पे, उसमें मैंने उनका ये रिकॉर्ड पे चलाया भी शॉर्ट कि वो ये कह रहे थे, तो बिल्कुल तीन से चार महीने पहले उनको सिचुएशन पता थी, आज वही सिचुएशन है। Because nomination papers जमा कराने में अगर इतनी तंगी पेश आ रही है PTI के लोगों को, तो वन कैन इमेजिन कि अगर वहाँ पर किसी तरह नॉमिनेशन पेपर्स जमा हो भी जाते हैं वो किसी ना किसी बहाने से रिजेक्ट हो जाएंगे। अगर रिजेक्ट नहीं होंगे तो एक ऐसा कैंडिडेट जिसको ये पता हो कि वो जैसे ही मंजर आम पे आएगा उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, वो पॉलिटिकल कैंपेन करना तो दूर की बात है, वो जीत भी जाएगा तो वो मंजर आम पे कैसे आएगा। So, in my opinion, this is going to be the most controversial election of Pakistan. Not that we have a very good history. Uh, हम हमेशा से रिग्ड इलेक्शंस का रोना सुनते चले आए हैं। uh, 2013 में भी हमने धरना देखा, Imran Khan उस वक्त चार हलके खोलने का कहते थे, उसके बाद हमने आरटीएस बैठने का सुना, और हिस्ट्री में चले जाएं तो वो तो फिर लंबी बात हो जाती है। तो ये कंसिस्टेंटली एक और ऐसा इलेक्शन होने जा रहा है जिसमें बहुत सारी जमातें बहुत सारे तरीक़ों से ओपनली नहीं कह रही, कभी बार काउंसिल्स का सहारा ले रही हैं, कभी सिक्योरिटी थ्रेट्स का कह रही हैं, कभी मईशत के नाम पे Imran Khan ट्वीट्स कर रहे हैं। हर कोई चाह रहा है कि ये इलेक्शन डिले हो जाए। वाई? इलेक्शन डिले होना शायद सबको इसलिए सूट करता है। अगर मियाँ नवाज शरीफ की बात करें तो शायद उनको स्टेट लेवल पे तो सारी चीज़ें क्लियरेंस सेल की तरह मिल गई हैं, जहाँ जहाँ से उनको क्लीन चिट चाहिए थी वो उनको मिल गई है, लेकिन जो असल चिट उन्होंने लेनी है वो वोटर से लेनी है, वो उनको मिलती नज़र नहीं आ रही। वाई? Because उन्होंने बहुत कोशिश की कि अपने इसी बयानिए को मुतवातर कह कह के कि आप देख लें यही कोर्ट्स हैं जो रिवर्स कर रही हैं अपने ही किए हुए ऑर्डर्स, because जो पहले केसेस बने थे वो झूठे थे, तो हम मान लेते हैं कि वो ठीक कह रहे हैं, because Pakistan में जो कुछ होता है वो हम सब आज तक देखते ही आए हैं। तो अगर नवाज शरीफ को भी तीन दफ़ा निकाला गया तो उस तीन दफ़ा में उनके पास अभी तक कोई ऐसा रिपोर्ट कार्ड नहीं है जिसकी बेस पे वो ये क्लेम कर सकें कि he has the key to the good economy of Pakistan. गो कि वो कहते ज़रूर हैं, वो हर चीज़ का क्रेडिट ज़रूर लेते हैं जिसमें वो अपने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स का जिक्र करते हैं, एटमी धमाकों का जिक्र करते हैं, बट ये एक डिबेटेबल चीज़ है कि असल में इकॉनमी का बूम किसको कहते हैं।
जिस बबल में इकोनॉमी को हमेशा डार साहब ने रखा, वो जब जाते हैं तो उसकी क्या कीमत आने वाली गवर्नमेंट पे करती है वो भी हम सबके सामने है। तो उन्होंने इस नैरेटिव को कि मेरे साथ अदलिया ने ज़्यादती की, मेरे साथ डिक्टेटर्स ने और इस्टेब्लिशमेंट ने ज़्यादती की, हमेशा मेरे ख़िलाफ़ साजिश हुई, मुझे निकाला गया और अब जो मुझे क्लीन चिट मिल रही है वो इसका सबूत है कि सिस्टम मुझे इंसाफ मुहैया कर रहा है। In the first place we all know कि ये सिस्टम इंसाफ किसी को मुहैया नहीं करता। ये नज़रिया ज़रूरत के तहत चल रहा है, हमेशा से चलता चला आया है। कभी किसी की बुरी घड़ी आई होती है, कभी किसी की बुरी घड़ी आई होती है, चीज़ें एक ही तरीके से मुस्तकिल सेम स्क्रिप्ट फॉलो हो रहा है। सो नवाज शरीफ के पास क्योंकि वोटर को क्लिक करने के लिए कोई ऐसा मैनिफेस्टो नहीं है, तो इसलिए उनको भी ये सूट करेगा कि अगर साल दो साल इलेक्शंस डिले हो जाएं तो नथिंग लाइक इट। इन दो सालों में क्या होता है नोबडी नोज, लेकिन एटलीस्ट शायद वो ये कहने में कामयाब हो जाएं कि वो तो pakistan आ गए थे, वो इलेक्शंस लड़ने को तैयार थे और उसके बाद इलेक्शंस ही नहीं हो सके। फजलुर रहमान को देखें तो फजलुर रहमान साहब जो हैं उनको रियल थ्रेट तो है इस वक्त, इसमें कोई शक नहीं है कि दाइश I S K P is very active in Pakistan और डायरेक्ट मौलाना को थ्रेट भी है। उनको देखें तो वो जो एक डबल जैपर्डी जिसको कहते हैं कि वो इसी थ्रेट को यूज़ कर रहे हैं कि इलेक्शन से भी भाग लूँ और ख़ुद सेफ भी हो लूँ क्योंकि कैंपेन वो खुल के कर नहीं पा रहे हैं। Same goes for People's Party. People's Party को सिंध में भी अपना पाए छोटा होता नज़र आ रहा है। गो के zardari साहब कहते हैं कि उनकी बात हो गई है और कुछ प्रोफाइल बिल्डिंग bilawal भुट्टो की पिछले दिनों में दोबारा हमने देखी है कि उन्होंने बड़े तदब्बुर का मुजाहिरा किया जब एक जगह पर लाहौर में वो ख़िताब कर रहे थे और वहाँ PTI के नारे लग गए। बट the thing is कि उनका भी एक कॉन्ट्रडिक्टरी रोल है। pdm गवर्नमेंट के साथ वो फोर फ्रंट पे थे एज अ फॉरेन मिनिस्टर, वो ओन नहीं करते अपनी किसी भी नाकामी को, बिकॉज आज हम डिप्लोमेटिकली जहाँ खड़े हैं उसमें हमें सक्सेसफुल तो कोई भी नहीं कहेगा। हाँ, वो सिर्फ फोकस करते हैं पोजीशंस पे। पहले वो फॉरेन मिनिस्टर बन गए, अब वो साफ कहते हैं वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं। zardari साहब खुद अपने बेटे को अंडरमाइन करते हैं, वो कहते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी जीतती है तो मैं वज़ीर आज़म बनूंगा। एट द सेम टाइम उनके पास भी कोई मैनिफेस्टो नहीं है। पंद्रह साल में सिंध की गवर्नेंस हम सब के सामने है। तो जब वो बलोचिस्तान में जाके बलोचिस्तान के तलबा से बात करते हैं और उन्हें कहते हैं हम आपके लिए हर डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी बनाएंगे, तो सीधा सा जवाब है कि आप पहले अपनी पंद्रह साल की परफॉर्मेंस सिंध में तो देख लें। सो बेसिकली सारी बड़ी पार्टीज़ के पास इस वक्त मैनिफेस्टो कोई नहीं है। PTI कॉर्नर्ड है, बिल्कुल उसके पास कोई स्पेस नहीं है breathing when it comes to the political activity या पॉलिटिकली इलेक्शंस में जाने के लिए कोई रास्ता मिलना, बिल्कुल उनके पास कोई रास्ता नहीं है। सो, इन हालात में अगर कोई इलेक्शंस में चाहेगा कि इलेक्शंस टाइम पे हो जाए, वो सिर्फ PTI होगी, because they are in the best situation to tell the world and the people कि किस तरीके से उनको बिल्कुल कॉर्नर किया गया है और वो फिर भी जेल से भी इलेक्शन लड़ने को तैयार हैं।
ये अभी काबिल बहस चीज़ है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर भी इलेक्शन कमीशन ने अपना फ़ैसला महफूज रखा हुआ है। सुनने में आ रहा है PTI पार्लियामेंटेरियंस के नाम से एक जमात भी खामोशी से रजिस्टर हो गई है और अगर बल्ले का निशान PTI से ले लिया जाता है और PTI पार्लियामेंटेरियंस के नाम से जिसने भी वो पा, पार्टी रजिस्टर कराई है वो उसको मांगेगा और इलेक्शन कमीशन उसको दे देगा, तो this is going to be a complete hijack of the PTI। वो कौन लोग होंगे? वो शायद अकबर एस बाबर टाइप लोग हों जिनके नाम पे दुनिया को ये दिखाया जाएगा कि PTI तो मौजूद है विद अ डिफरेंट नेम, और हकीकत में ऑन ग्राउंड क्या हो रहा है वो हम सब जानते हैं। Now the million dollar question is कि इन हालात में अगर इलेक्शंस हो भी जाते हैं, इतनी पॉलिटिकली पोलराइज्ड एनर्जी जहाँ पर हो, वहाँ पे उन इलेक्शंस के रिजल्ट में क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी? The answer is no, because मैंने ये बात पहले भी कही कि इस वक्त more than one kings parties हैं। हमने हर दौर में एक किंग्स पार्टी देखी है, बाकी छोटे प्रेशर ग्रुप्स देखे हैं। इस वक्त बड़ी क्लैरिटी के साथ सेंटर में सेवेंटी और पंजाब में फोर्टी के करीब सीट्स मांग रही है इस्तेहकाम pakistan पार्टी। और अगर इतनी सीट्स सिर्फ पंजाब की और सेंटर की बात कर लें, और अगर पोटेंशियल कैंडिडेट जो प्राइम मिनिस्टर का है वो इस वक्त नवाज़ शरीफ को समझ लें, तो नवाज़ शरीफ इतना बड़ा पाए किसी और पार्टी को देने को क्यों तैयार होंगे? और अगर दे देते हैं, कोई कोएलिशन गवर्नमेंट वजूद में आ जाती है पंजाब में भी और सेंटर में भी, तो पोलराइजेशन इतनी ज़्यादा होगी क्योंकि ऑर्गेनिक नहीं होगी ये coalition. Nawaz Sharif would feel betrayed कि उनको मुकम्मल तौर पे पंजाब की सरपरस्ती नहीं दी गई जैसे कि हमेशा से उनके पास रही है, और same will happen in the centre, pdm type की कोई कोएलिशन टाइप गवर्नमेंट होगी, तो एक हंग पार्लियामेंट अपने मैंडेट में आज़ाद नहीं होती, लेजिस्लेशंस पास करना इतनी आसान नहीं होती। बहुत बड़ी बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के लिए जो आपको दो तिहाई अक्सरियत चाहिए होती है वो आपके पास मौजूद नहीं होती। तो जिस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की हमें ज़रूरत है उसमें बहुत बड़े बड़े फैसले लेने होंगे, उसमें बहुत सारी ऐसी लेजिस्लेशन करनी पड़ेगी जो आईएमएफ ने आपसे कही होगी कि ये करके दें, हमने इकॉनमी आपकी रिस्ट्रक्चर्ड हुई भी देखनी है। तो द थिंग इज़ कि अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी पार्लियामान में तो उसका जो आउटकम होता है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी वो कहाँ से आएगी? So what I mean to say is, सब मैं इसको अगर सम अप करूँ कि सारी सिचुएशन को देख के अगर इसका कोई एक बेनिफिशरी भी ढूँढने की कोशिश की जाए तो वो नहीं मिलता, सिवाय इसके कि जो करंट केयर टेकर सेटअप है, जो उनकी पोस्चरिंग है स्पेशली काकड़ साहब की uh, और इसके अलावा मोहसिन नकवी साहब की, उसमें कहीं से नहीं लगता कि ये लोग जाने के लिए तैयार हैं। पंजाब में गवर्नेंस मुकम्मल तौर पे मोहसिन नकवी ने अपने हाथ में की हुई है। अच्छी बात है, लेकिन ये अच्छी बात होती अगर वो एक इलेक्टेड सीएम होते।
वो जिस तरीके से काम कर रहे हैं वो एक केयर टेकर चीफ मिनिस्टर का मैंडेट नहीं है। जिस तरीके से लेजिस्लेशन हो रही है, जिस तरीके से आईएमएफ के साथ बातचीत हो रही है, जिस तरीके से प्राइवेटाइजेशन हो रही है, जिस तरीके से फवाद हसन फवाद के हाथ में सब कुछ है, clearly the situation is very partisan and not conducive at all. चाहे politics को ले लें, चाहे इकोनॉमी को ले लें। सिचुएशनल एनालिसिस करने की नौबत आ गई है और हमें जो रिसर्च के स्टूडेंट्स हैं हमें सिखाया जाता है कि आप लॉन्ग टर्म यूजुअली एनालिसिस करते हैं कि आपको नेक्स्ट थ्री मंथ्स में क्या नज़र आ रहा है, सिक्स मंथ्स में, फाइव इयर्स में। लेकिन इस वक्त जो pakistan में सिचुएशन है उसमें अगले दिन तक क्या हो जाए ये कहना बड़ा मुश्किल है। सो इसलिए हम सिचुएशनल एनालिसिस पे आ गए हैं। आज के ट्वेंटी फोर आवर्स का मेरा यही तज्जिया था कि things are not going in good direction. इस तरह के इलेक्शंस हो भी जाएं तो भी हमारी डायरेक्शन ठीक नहीं हो सकती। We need to go back to the constitution in its spirit. और अगर वोटर को मुकम्मल हक नहीं होगा, अगर नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराने वालों के साथ ये कुछ हो रहा है तो वोटर बाहर निकलते हुए यकीनन डरेगा और डरना भी चाहिए। जो कुछ यहाँ औरतों के साथ, बच्चों के साथ, मर्दों के साथ हो रहा है, यकीनन डरना चाहिए और केयरफुल रहना चाहिए। तो इस तरह के इलेक्शंस pakistan के मेरे ख्याल है द हिस्ट्री विल डिसाइड कि इनको क्या नाम देना चाहिए। I will see you tomorrow.